Namaskaar Dosto, एक बार फिर से आपसे स्वागत है और फ्रेश और कमाल के वीडियो के साथ हमारे YouTube channel technical Firstpost में। दोस्तों mobile के डायलर पेड में बेसिकली आप किसी के नंबर को एंटर करके यहां पर कॉल करते हो। डायलर पेड में नंबर एंटर करके कॉल करने के सिवा और कुछ नहीं होता है। मैं आप सभी को इस वीडियो में mobile के डायलर पेड में एक hidden secret trick बताऊंगा, इंपॉर्टेंट ट्रिक है आप सभी के लिए और आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का समाधान आपको मिल जाएगा। और यकीन मानिए 101% डायलर पेड में उस खुफिया secret trick को यूज़ करके आप पूरी तरीके से चौंक जाओगे और आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। सो क्या है वो डायलर पेड में खुफिया secret trick, जानने के लिए जरूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते वीडियो को हम फटाफट से शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जरूर से वीडियो पे एक लाइक कर देना। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को Subscribe नहीं किया, नीचे देखिए लाल रंग में Subscribe बटन है, Subscribe बटन को दबा के जरूर से चैनल को Subscribe कर देना। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि सबसे पहले आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सको। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट लिखिए डायलर ट्रिक। दोस्तों यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट लिखकर ज़रूर से सेंड कर देना। फिर वीडियो के टाइटल पे क्लिक कीजिए और नीचे आपको ये App Link मिलेगा, लिंक के ऊपर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। दोस्तों mobile के डायलर पेड में आप यहाँ पर किसी के नंबर को एंटर करके कॉल करते हो और उसके अलावा डायलर पेड में और कुछ नहीं होता और डायलर पेड इंटरफेस देखने में इतना खास भी नहीं लगता। मैं आप सभी को इस वीडियो में डायलर पेड में एक hidden secret trick बताऊंगा जिसे देखकर आप पूरी तरीके से चौंक जाओगे। और यहाँ पर देखिए मेरा ये जो डायलर पेड है, देखिए iOS dialer pad है और देखने में कितना कमाल का लग रहा है। और आप ये डायलर पेड में कमाल का secret trick यूज़ कर सकते हो। और ये कौन सा डायलर पेड एप्लीकेशन है, कहाँ से आपको डाउनलोड करना है, वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले ये डायलर पेड को कैसे यूज़ करना है और आपको क्या फ़ायदा होने वाला है, सबसे पहले ये जान लीजिए। सो यहाँ पर आप किसी के नंबर को एंटर करके कॉल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर मैं 6 के ऊपर 4 बार यहाँ पर एंटर करूँगा, यहाँ पर देखिए 4 बार 6 यहाँ पर एंटर करूँगा और यहाँ पर इसे मैं डायल करूँगा और यहाँ पर देखिए खुफिया गैलरी यहाँ पर देखिए ओपन हो गया। और यहाँ से मैं इमेज छुपा सकता हूँ, वीडियो हाइड कर सकता हूँ, ऑडियो हाइड कर सकती हो, फाइल हाइड कर सकती हो और आपके mobile में जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसे भी हाइड कर सकते हो। सो यहाँ पर इमेज हाइड करने के लिए इमेज ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और ये प्लस आइकॉन के ऊपर क्लिक कीजिए और गैलरी से आपको जो भी इमेज हाइड करना है यहाँ पर गैलरी से इमेज सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर इसे डन कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए वन आइटम इन इमेज, ठीक है, यहाँ पर देखिए एक फोटो यहाँ पर सेव हो चुका है। ठीक उसी तरीके से यहाँ पर आप वीडियो हाइड कर सकते हो। अगर आप गैलरी में किसी जो भी वीडियो आपका प्राइवेट वीडियो है उसे अगर आप किसी को दिखाना नहीं चाहते हो यहाँ पर हाइड करके रख सकते हो। ऑडियो हाइड कर सकते हो, फाइल हाइड कर सकते हो और कॉन्टैक्ट नंबर भी हाइड कर सकते हो। अगर आप mobile के कॉन्टैक्ट में जो भी नंबर है उसे किसी को दिखाना नहीं चाहते हो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर को भी हाइड करके रख सकते हो। सो यहाँ पर आपको ये फीचर मिलेगा जहाँ पर आप ये हाइड करके रख सकते हो। और यहाँ पर आपको और एक कमाल का फीचर मिलेगा, देखिए यहाँ से तो आप नंबर डायल कर सकते हो। देखिए अगर कोई आपके mobile में ये एप्लीकेशन को ओपन करके अगर देखेगा भी, वो ज़रूर से अगर हो सकता है वो सोचेगा भाई तू ये डायलर क्यों यूज़ कर रहा है, इसके अंदर तूने कुछ छुपाया होगा, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे आपको प्ले स्टोर पर मिलेंगे। सो उससे भी आइडिया होगा कि इस तरीके से डायलर में खुफिया गैलरी होता है। सो यहाँ पर आप एक ट्रिक लगा सकते हो। यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर मैं 0 के ऊपर 4 बार यहाँ पर एंटर करूँगा और इसे मैं डायल करूँगा और यहाँ पर देखिए ये सेम गैलरी ओपन हो जाएगा। अगर आपका फ्रेंड आपसे पासवर्ड मांगे, जिद्दी करे, यहाँ पर उसे अगर आप पासवर्ड भी दोगे तो यहाँ पर उसे ये गैलरी देखने को मिलेगा और ये फेक गैलरी है, यहाँ पर उसे कुछ भी डेटा नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर आप ये फेक गैलरी उसे दिखा सकते हो। अगर कोई आपके mobile में ये एप्लीकेशन को ओपन करेगा उसे यहाँ पर ये डायलर देखने को मिलेगा। अगर वो डाउट करे आपके ऊपर, अगर आप उसे पासवर्ड भी शेयर करोगे, यहाँ पर फेक पासवर्ड सेट करना ताकि उसको ये जो आपकी गैलरी में जो भी आपने हाइड करके रखा है उसे वो ना दिखे। सो यहाँ पर आप 0 करके यहाँ पर फेक गैलरी उसे शो कर सकते हो। और जैसे यहाँ पर देखिए मैं 6 के ऊपर यहाँ पर 4 बार एंटर करूँगा और इसे मैं डायल करूँगा और यहाँ पर देखिए ये खुफिया गैलरी ओपन हो गया। और यहाँ से आप image, video, audio, file, contact hide कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन में ये डायलर में आपको और भी बहुत सारे कमाल के फीचर्स मिलेंगे। यहाँ पर ये सेटिंग आइकॉन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए लॉक स्क्रीन, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसे ऑन नहीं करना है। चेंज पासकोड पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको जो भी पासवर्ड सेट करना है 4 डिजिट आपको यहाँ से सेट कर लेना है। फिर यहाँ पर देखिए आपको और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और यहाँ पर देखिए डार्क मोड, यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप डार्क मोड भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए डार्क मोड यहाँ पर देखने में कितना कमाल का और यूनिक यहाँ पर लगेगा। यहाँ पर इसे सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए डार्क मोड यहाँ पर देखिए सेट हो चुका है। फिर यहाँ पर नीचे आइए और यहाँ पर फेक पिन, यहाँ पर फेक पिन करने के लिए यहाँ पर इसे ऑन कर देना है और यहाँ पर चेंज फेक पिन के ऊपर आके आपको यहाँ पर एक पिन सेट करना है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए अनइंस्टॉल प्रोटेक्शन, यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। अगर आप इसे यहाँ पर ऑन कर दोगे कोई भी आपके mobile से एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल नहीं कर पाएगा आपके सिवा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये डायलर को यूज़ कर सकते हो। आपको यहाँ पर ये कमाल का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ये देखिए iOS 10 interface है। कोई भी यहाँ पर अगर डायलर ओपन करेगा उसे थोड़ा सा भी शक नहीं होगा इसके अंदर ये खुफिया गैलरी आपने छुपा के रखा है। सो यहाँ से बस वो फोन डायल करेगा, किसी के नंबर को मिला के कॉल करेगा। एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन है, वहाँ से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो के नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।